ये कहानी क्लावड डाम के एक लड़के के उपर आधारित है जिसे अपने ही दोस्त की मा के साथ प्यार हो जाता है और वो उसके साथ घपा घप भी करता है अब इसके बाद कहानी में आगे क्या होता है ये हम आज की एकस्प्लेनेशन में देखने वाले हैं मुवी के स्टार् को इतने गंदे मार्क्स क्यों दिये हैं इस पर जर्मन उसे बोलता है कि बच्चों ने कुछ खास तो लिखा ही नहीं है तो मैं अच्छे मार्क्स किस चीज़ के दूँ तभी जर्मन क्लाउड नाम के एक स्टुडेंट का असाइन्मेंट पढ़ता है जिसमें लिखा हूँ कि क क्लाउड राफा को एक मैथ प्रॉब्लम सॉल्फ करने के लिए देकर नीचे चला जाता है बहाँ पर वो राफा की मॉम को देखता है जो एक मैगजीन पढ़ रही होती है कुछ टाइम तक क्लाउड एस्थर को देखता है और फिर बापस राफा के पास आ जाता है और उसे बोलता है कि तुम्हारी मैथ बहुत ही जादा खराब है इसलिए मुझे रोज आकर तुम्हें टूशन पढ़ाना होगा अब ये सब पढ़ने के बाद जर्मन अपनी वाइफ को बोलता है कि इस लड़की की राइटिंग स्किल बहुत जादा अच्छी है और ये आगे जाकर ए के लिए लिखा है और फिर वो जर्मन को पिछले असाइनमेंट के आगे का पार्ट देता है इसके बाद जर्मन अपनी बाइफ के पास जाकर उसे इस बारे में बताता है और वो दोनों आगे की स्टोरी पढ़ने लगते हैं उसमें लिखा था कि इस बार जब क्लाउड को काफी अजीब लग रहा था कि एक बच्चा इतना गंदा कैसे सोच सकता है लेकिन जर्मन को इस बात से कोई फरक नहीं पड़ता क्यूंकि वो क्लाउड की राइटिंग स्किल से बहुत जादा इंप्रेस था फिर अगले दिन जर्मन इसकूल में क्लाउड की फैमली को इन अच्छा राइटर बनने में उसकी हैल्प करेगा फिर क्लाउड भी जर्मन को उसके आगे का असाइनमेंट देता है जिसमें लिखा हुआ था कि जब क्लाउड बापस से राफा के घर गया तब राफा और उसके डैट मैच देख रहे थे तब ही राफा की मॉम बहां पर आत अब ये असाइनमेंट जब जर्मन अपनी बाइफ को पढ़ाता है तो जर्मन की बाइफ को भी लगने लगता है कि क्लाउड की राइटिंग स्किल बहुत जादा अच्छी है फिर अगले दिन स्कूल में क्लाउड जर्मन को एक और असाइनमेंट देता है जिसे घर जाकर ज क्लाउट को बहुत अच्छा लगता है थोड़ी देर बाद राफा की मौम बहार आती है तो वो क्लाउट को देख लेती है पर तभी क्लाउट सामने रखी वी पेंटिंग्स को देखने का नाटक करने लगता है पर राफा की मौम को पता चल गया था कि क्लाउट उनकी बाते तो वो राफा के घर पर ट्यूशन पढ़ाने नहीं आ पाएगा अब बहुत सूचने पर क्लाउट को एक आइडिया आता है और वो अगले दिन जर्मन का मैट का पेपर चुराने के लिए बोलता है और साथ ही उसे ये भी बोलता है कि अगर उसने ऐसा नहीं किया तो वो राइटिंग करना छोड़ देगा अब ये सुनकर जर्मन बहुत परिशान हो जाता है क्योंकि वो क्लाउट को एक अच्छा लेखक बनाना चाहता था इसलिए वो क्लाउट के बोलने पर मैट के पेपर को चुरा लेता है और वो क्लाउट को दे देता है अब अगले दिन जब टेस्ट होता है तो राफा के उसमें बहुत अच्छे मार्क्स आते है जिसको देखकर उसके मॉम डैट को बहुत अच्छा लगता है और वो क्लाउट को राफा को टूशन पढ़ाने देते है इसके बाद राफा के डैट क्लाउड को उनके साथ فुटबॉल मैच खिलने के लिए बोलते है पर क्लाउड उन्हे मना कर देता है क्युंकि जब वो दोनों मैच खिलने के लिए बहार जाएंगे ग्लाउट राफा की मॉम की येरिंग्स देखकर बोलता है कि ऐसी ही येरिंग्स उसकी मॉम के पास भी थी पर वो दुनिया में नहीं है अब ये सुनकर राफा की मॉम इमोशनल हो जाती है और दोनों कोल्ड रिंग स्पीकर बाते करने लगते हैं अब ये स्टोरी सुनकर जर्मन की बाइफ उसे बोलती है कि अगर राफा की डैट को इसके बारे में पता चल गया तो वो उसे जिंदा नहीं छोड़ेंगे पर इस पर जर्मन उसे बोलता है कि ऐसा कुछ नहीं होगा राफा को फिर जर्मन क्लाउट का एक और असाइनमेंट पढ़ता है जिसमें लिखा होता है कि इस बार उसे राफा की घर पर बहुत लेट हो गया था तो राफा की डैट ने उसे यहीं पर सोने के लिए कहा फिर जब राफा क्लाउट को उसका रूम दिखाने के लिए जाता है तो वो क्लाउट को बोलता है कि वो उसका बेस्ट फ्रेंड है और इसके साथ ही वो उसे किस करने लग जाता है अब इससे हमको पता चलता है कि राफा क्लाउट को लाइक करता है फिर जब आदी रात हो जाती है तो क्लाउट चुपके से राफा की मॉम के कमरे में जाता है और वो उसे सोते हुए देखता रहता है ये पढ़ने के बाद जर्मन की बाइब को थोड़ा अजीब लगता है तब जर्मन उसे बोलता है इसमें कोई भी गलत बात नहीं है और क्ला को देखते हैं जो राफा की मॉम के करीब आता जा रहा था इसके बाद रात को राफा की मॉम और उसके डैट के बीच में जगडा होता है और वो जगडा धीरे धीरे बढ़ने लगता है फिर राफा की डैट जब गुस्से में बाहर चले जाते है तब बहाँ पर क्लाउट की मॉम को एक लैटर दे कर बहां से चला जाता है अगले दिन उस लैटर को पढ़कर राफा की मॉम क्लाउट को अपने पास बुलाती है और फिर जब वो लोग बाते कर रहे होते हैं तो क्लाउट जर्मन को इमेजिन करने लगता है इसके बाद राफा की मॉम को वो लैटर लास्ट में लिखा होता है कि कहानी अभी बाकी है अब जब जर्मन ये सब पढ़ता है तो वो शौक्ट हो जाता है और अब ये बात अपनी बाइफ को भी नहीं बता सकता फिर अगले दिन जब जर्मन इसकूल जाता है तो वहां पर राफा के बारे में पूचने लगता है बहां से पता चलता है कि राफा आज स्कूल नहीं आया, अब ये जानकर जर्मन काफी परेशान हो जाता है, और वो एक टीचर के पास जाकर उसे राफा के घर पर कॉल करने के लिए बोलता है, फिर जब टीचर राफा के घर पर कॉल करती है, तो उसे पता चलता है कि राफा ब अब जर्मन को भी ये लगने लगा था कि अगर राफा को ये सब पता चल गया तो वो सच में आत्मात्या कर लेगा, इसलिए वो Кलाउट को ये सब लिखना बंद करने को बोलता है और कलाउट उसे मना कर देता है, और बोलता है लिखना बंद नहीं कर सकता ये सुनकर जर्मन उसे बोलता है कि ठीक है पर अब से मैं तुम्हारी कोई स्टूरी नहीं पढ़ूंगा ये सुनने के बाद क्लाओड अपनी अगले स्टूरी को बहीं डस्पिन में फेक कर चला जाता है पर तभी जर्मन अपने आपको रोक नहीं बाता और वो उस स्टोरी को डस्मिन से निकाल कर पढ़ने लगता है उसमें लिखा था कि आज राफा के डैट बहुत उदास घर पर आये थे क्योंकि अब वो अपनी जॉब से बहुत ज़्यादा परेशान है तभी राफा की मॉम बहाँ पर आती है और उने बताती है कि वो प्रेगनेंट है ये सुनकर राफा के डैट बहुत खुश हो जाते है पर तभी बहाँ पर राफा आता है और उनको बोलता है कि क्लाउड अब हमारे घर पर नहीं आएगा और आप लोग मेरे लिए कोई दूसरे ट्विटर ढूंडो ये पढ़ने के बाद जर्मन क्लाउड के पास जाता है और उसे बोलता है कि आप तुम्हें राफा के घर पर जाना बंद कर देना चाहिए इस पर क्लाउड भी एगरी करता है और वो जर्मन को बोलता है कि अब वो कभी नहीं लिखाईगा फिर क्लाउड जर्मन को आगे की कहाणी बताता है कि आज उसकी और राफा की लड़ाई हुई थी क्यूंकि उसको मेरे और उसकी मॉम के अफैर के बारे में पता चल गया था इसके बाद हम देखते हैं क्लाउड अपनी कहानी को पूरा करने के लिए राफा की मौम के पास जाता है पर राफा की मौम उसका लिखा हुआ लेटर उसे बापस कर देती है फिर क्लाउड उसे बताता है कि हम दोनों यहां से कहीं दूर जा सकते हैं पर राफा की मौम उसे मना कर देती है क्योंकि Cloud उम्र में बहुत छोटा था अब इससे Cloud को बहुत बुरा महसूस होता है और वो रोने लगता है इसके बाद वो जर्मन के घर पर आता है जहां उसकी बाइफ जेना उसे बताती है कि जर्मन अप़ी घर पर नहीं है इस पर Cloud उसे बोलता है कि मुझे पता है कि वो घर पर नहीं है इसलिए ही तो मैं यहाँ पर आया हूँ इसके बाद हम जर्मन को देखते हैं जिस स्कूल से निकाल दिया जाता है क्योंकि प्रिंस्पल को पता चल गया था कि उसे नहीं पेपर चुराया है फिर जब जर्मन अपने घर पर आता है तो उसकी बाइफ उसे अगला असाइनमेंट देती है जिसमें जर्मन को पता चलता है कि क्लाउट यहाँ पर आया था उस स्टोरी में लिखा था कि क्लाउट जेना को बताता है कि जर्मन ने उसे एक बार कहा था कि मेरी बेबी बांज है इसलिए हमारा बच्चा नहीं हो रहा ये सुनकर जेना को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो क्लाउट के साथ ही घपा घप करने लगती है ये पढ़कर जर्मन को बहुत गुस्सा आता है और वो जेना के साथ लड़ने लगता है और फिल्म के लाज सीन में हम जर्मन और क्लाउट को बात करते हुए देखते हैं जर्मन क्लाउट को बताता है कि मुझे विसपास नहीं हो रहा कि जिस लड़के की वज़े से मेरी जॉब गई और मेरी बीवी मुझे छोड़कर चली गई मैं उसी लड़के से बात कर रहा हूँ अब जर्मन की बात सुनकर क्लाउड हसने लगता है और इसी के साथ मोवी एंड हो जाती है I hope आपको explanation अच्छा लगा होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इसे लाइक कर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में